हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका टारगेट एस सी ट्वेंटी ट्वेंटी में। आज हम डिस्कस करेंगे DSSSB STENO का जो PERSONAL ASSISTANT का एग्जाम हुआ था, ठीक है, उसके ENGLISH वाले सेक्शन को। और कमेंट में बताना कि लेवल इसका कैसा है, ईजी है, मॉडरेट है, डिफिकल्ट है, क्या लेवल आपको लगा। और अगर आप चाहते हो कि रीजनिंग वाले सेक्शन को भी हम सॉल्व कराएँ तो कोई एक जो है अपने आंसर की मुझे सेंड कर देना टेलीग्राम पे, हिंदी में, ENGLISH में मुझे मिल सके तो हिंदी में भी सेंड कर देना, क्योंकि ज़्यादातर जो स्टूडेंट है वो हिंदी वाले ज़्यादा हैं, तो पहले मैं हिंदी में सॉल्व करा दूँगा, उसके बाद वो ENGLISH में भी मैं सॉल्व करा दूँगा, ठीक है। और इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए है, क्योंकि नेक्स्ट ईयर की वैकेंसी इन्होंने दे दी है, टेंटेटिव वैकेंसी, PERSONAL ASSISTANT और जूनियर स्टेनोग्राफर या स्टेनोटाइपिस्ट की वैकेंसी यहाँ पे DSSSB में दे दी है। वो चीज़ मैंने वीडियो बनाई थी इससे पहले वाली, तो वहाँ पे आप देख सकते हो। बाकी नेक्स्ट ईयर के लिए जो भी प्रिपरेशन कर रहा है, चाहे वो स्टेनो की बात करें या फिर DSSSB STENO की, तो इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए होगी और हर एक वीडियो इंपॉर्टेंट होगी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आपका इसका लेवल देखते हैं क्या इसका लेवल आता है और किस टाइप का इसका एग्जाम क्वेश्चन आए हुए थे इस बार। तो ये PERSONAL ASSISTANT का ही आंसर की हमें दी थी, दी थी एक ने, तो ENGLISH में है ये रीजनिंग सेक्शन, तो हम यहाँ पे ENGLISH सेक्शन को पहले सॉल्व करते हैं, उसके बाद हम रीजनिंग को भी करेंगे, ठीक है। तो हिंदी वाले भी दे देना, यहाँ पे ENGLISH का तो मुझे मिल चुका है यहाँ पे ENGLISH वाला क्वेश्चन पेपर, ठीक है। तो ENGLISH की बात करें तो ENGLISH का क्वेश्चन नंबर आपका फोर्टी क्वेश्चन रीजनिंग के होंगे स्टार्टिंग के, उसके बाद आपका बाकी ENGLISH होगा फोर्टी क्वेश्चन। तो यहाँ पे हम ENGLISH वाले सेक्शन को निकालते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपका आया हुआ था, यहाँ पे फिलअप में बताना था कि माउंट योर, माइंड योर क्या बोलते हैं, ठीक है, ऑल बिजनेस इज बिजनेस या फिर ऑन बिजनेस, अपने काम से काम रखो बोलते हैं ना, ठीक है, mind, mind your own business, ठीक है। तो इस टाइप का यहाँ पे पहला क्वेश्चन आया हुआ था। सेकंड क्वेश्चन था the manager dash his point very convincingly, ठीक है। हिज पॉइंट यानी किसी चीज़ मैनेजर ने पुट अक्रॉस, अच्छा पुट अक्रॉस का मीनिंग क्या है, पुट ऑफ मतलब होता है एकदम कोई भी चीज़ को रिमूव करना, निकालना, पुट आउट होता है फूक मार के बुझा देना, किसी चीज़ को ख़त्म करना, पुट ऑन होता है पहनने के लिए यूज़ करते हैं। तो पुट अक्रॉस का यहाँ पे दिया हुआ था, और पुट अक्रॉस का मतलब क्या था, किसी भी चीज़ को आप एक्सप्रेस कर रहे हो, किसी भी चीज़ को एकदम क्लियरली एक्सप्रेस करना, ठीक है। या आप बोल सकते हो पुट अक्रॉस का मीनिंग आप बोल सकते हो कि एक्सप्रेस योर आइडिया क्लियरली, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे पुट अक्रॉस यहाँ पे राइट आएगा। और बाकी हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्ड पूछा हुआ था कि this is going to be dash amazing experience. तो अमेजिंग है ना, अमेजिंग के साथ आर्टिकल आप लगाओगे दा तो आएगा नहीं, द अमेजिंग एक्सपीरियंस नहीं बोलोगे, ए नहीं आएगा, क्योंकि अमेजिंग में जब आप लिखोगे तो अ लिखोगे, यानी आपका वोवेल वाला आएगा, हिंदी वाला। अगर इसके हिसाब से आपका एन अमेजिंग यहाँ पे यूज़ होगा, एन अमेजिंग एक्सपीरियंस, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे फोर्थ वाला क्वेश्चन है, if you dash your car here it might be towed away. Conditional sentence है, कंडीशनल है आपका सेंटेंस, ठीक है। कंडीशनल सेंटेंस आपका आता ही आता है एग्जाम में। तो चार इसके रूल है, सिर्फ जीरो वाला जीरो कंडीशन है, उसके बाद आपका एक तरफ प्रेजेंट का इंडेफिनिट है तो दूसरी तरफ फ्यूचर आएगा या फिर मॉडल आएगा, जो कि आपको दिखेगा यहाँ पे रूल नंबर फर्स्ट। सेकंड में आपका एक तरफ वी टू फॉर्म पास्ट का है तो दूसरी तरफ आपका Would plus V one form. Third वाला पास्ट परफेक्ट है एक तरफ, had plus V three form, तो सेकंड साइड हमारा would have plus V three form use करते हैं। तो वही चीज़ आपका इफ़ यू पार्क यानी प्रेजेंट में कंडीशनल है, इधर आपका मॉडल यूज़ हुआ है, ठीक है। तो if you park your car here, you के साथ देखो पार्क्स तो आएगा नहीं, if you are parking your car, तो प्रेजेंट का इंडेफिनिट फॉर्म यूज़ करते हैं, ना कि कंटिन्यूस। फिफ्थ वाला क्वेश्चन है यहाँ पे क्या बताना आपको, करेक्टली पंक्चुएटेड सेंटेंस, यानी देखना है कि जो कॉमा लगा हुआ है या फुल स्टॉप लगा हुआ सही लगा नहीं है। आई विश, आई विश के बाद यहाँ पे कॉमा आना चाहिए था, इसलिए फर्स्ट वाला गलत है, ठीक है। इसके बाद सेकंड वाले में देखो आई विश, इसके बाद यहाँ पे भी नहीं लगाया, ठीक है। चलो आई विश के बाद यहाँ पे ठीक है, आई विश के बाद अच्छा यहाँ पे कॉमा नहीं आएगा, sorry. I wish I had lots, अच्छा यहाँ पे लॉट्स, फर्स्ट वाले में लॉट्स गलत लिख दिया, लॉट्स होता है कि लॉट्स ऑफ मनी होते हैं कि लॉट्स ऑफ, तो लॉट्स यहाँ पे गलत हुआ है। सेकंड वाले में लॉट्स ऑफ मनी सही है, आ, लेकिन गलती क्या है यहाँ पे, सैड मिनी, सैड मिनी के, आ, सैड मिनी से पहले यहाँ पे देखो, सैड मिनी से पहले यहाँ पे फुल स्टॉप लगाया है, ठीक है। थोड़ा यहाँ पे, थोड़ा यहाँ पे आ, गलत हो गया था। थर्ड वाला सही है क्योंकि यहाँ पे कॉमा लगा हुआ है, सैड मिनी के आगे फुल स्टॉप आएगा, पूरा सेंटेंस यहाँ से यहाँ तक एक है, इसके बाद कॉमा आना चाहिए था, तो सेकंड वाले में कॉमा नहीं फुल स्टॉप है। थर्ड वाले में देखो I wish I had lots यहाँ पे गलत लिखा हुआ है, तो बाकी यहाँ पे सही टाइप से लगाना था, लगभग लगभग सभी का ये सही होगा। अगला देखो I have nothing to do with the case, frankly I have nothing to do with the case. Frankly उसने बोला कि I have nothing, मैंने कुछ भी नहीं किया, इसके छेड़छाड़ नहीं किया, कुछ नहीं किया केस के साथ, तो वो चीज़ उसने बोला है। तो आप स्पेशली थोड़ी बोलोगे किसी को, या रिसेंटली तुरंत हाल ही में थोड़ी बोला उसने, प्रॉम्प्टली मतलब तुरंत नहीं, तो यहाँ पे फ्रैंकली तरीके से उसने बोला यहाँ पे frankly I have nothing to do with the case, तो ये तो आप लगा लेते। अच्छा यहाँ पे इनडायरेक्ट स्पीच में पूछा हुआ है don't ask any question now said mother to Mona, तो सेड टू यहाँ पे पहली बात तो टोल्ड हो जाएगा, तो मदर टोल्ड मोना फर्स्ट वाले में भी है, थर्ड वाले में भी है, फोर्थ वाले में। इसके बाद देखो जब आपका डोंट से सेंटेंस स्टार्ट होता है तो वहाँ पे क्या बनाते हैं, इनडायरेक्ट बनाते समय हम नॉट टू का यूज़ करते हैं। तो फर्स्ट वाले में नहीं किया है, थर्ड वाले में भी नहीं किया, फोर्थ वाले में किया है नॉट टू आस्क, लेकिन आप देखोगे लास्ट में नाउ है, नाउ चेंज हो जाता है किसमें, then में, तो यहाँ पे तो नाउ का नाउ लिखा है तो इसलिए यहाँ पे देन. तो बाकी यहाँ पे ऑप्शन नंबर सेकंड इस हिसाब से आपका राइट था। एट क्वेश्चन है who was his name proposed by, तो who was his name proposed by, who के बाद यानी वाई लगा हुआ है, यानी पहले पहले से ये पैसिव में हमें, हमें इसका एक्टिव फॉर्म लेना है। तो एक्टिव फॉर्म में हम वॉज पैसिव जब बनाएंगे तो was plus V three form का बात है, जब वो आपका we to form में हो तो फर्स्ट वाले में ही we to form में who was proposed, यहाँ पे I N G form में नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे बीइंग ही होता है, विल तो वह वैसे नहीं होगा और हैज़ भी नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे हैज़ भी नहीं हो जाता, ठीक है। तो इस हिसाब से आपका फर्स्ट वाला राइट था इसका एट वाले का। नाइन्थ वाले देखो please raise your hands if you agree, please raise, raise मतलब होता है उठाना, देखो हाथ को उठाना और राइज मतलब होता है उठना। प्लीज़ रेजिंग नहीं बोलेंगे, रेजिंग आपका तब फॉर्म, रेजिंग नहीं, प्लीज़ रेज बोलेंगे, ठीक है, रेज your hand बोलते हैं ना, रेज your hand, तो राइजिंग नहीं बोलेंगे। ये राइज और फर्स्ट और फोर्थ तो वैसे ही गलत होगा, सेकंड में रेजिंग या रेज यूज़ करेंगे, रेज यूज़ करेंगे यहाँ पे, ठीक है, प्लीज़ रेज your hands. तो, तो राइज और रेज में अंतर क्या है, एक होता है उठना, एक होता है उठाना, ठीक है।
टेन नंबर का देखो, play Prince Siddhartha dash in search of enlightenment. Enlightenment मतलब खुशी की तलाश में, जो राजकुमार सिद्धार्थ की बात कर रहा है, गौतम बुद्ध की बात करें कि वो सर्च में गए थे किसकी, खुशी की तलाश में। तो सेट आउट क्या, अच्छा सेट आउट सेट असाइड होता है एक टाइप से किसी चीज़ को अलग से बचा के रखना ताकि मुसीबत का टाइम पे हम उसे यूज़ कर सकें। सेटअप होता है स्टैब्लिश करना, स्थापित करना। उन सेट ऑन, यहाँ पे सेट ऑन एक बात बताना कि सेट ऑन का क्या मीनिंग आएगा। अच्छा सेट आउट क्या होता है, यहाँ पे एक सेट आउट है जिसका मीनिंग क्या होता है, जिसका मीनिंग होता है टू एग्री, सॉरी अरेंज करना या डिस्प्ले करना किसी चीज़, ये एक सही तरीके से ऑर्गेनाइज वे में किसी को अरेंज करना भी होता है, डिस्प्ले करना भी होता है क्लियरली एक टाइप से, ठीक है। तो प्रिंस सिद्धार्थ जो है वो एक किसकी तलाश में, सेट आउट मतलब होता है एक टाइप से यात्रा प्रारंभ करना। सेट आउट का मतलब होता है यात्रा स्टार्ट करना, कोई चीज़ आप स्टार्ट कर रहे हो तो वो है। तो उन्होंने स्टार्ट किया, शुरू किया यात्रा करा किसमें, इन सर्च ऑफ एनलाइटमेंट, ठीक है। तो थोड़ा यहाँ पे कहीं ना कहीं पे फ्रेजल वर्ब को मैं करा दूंगा, ठीक है। अगर यहाँ पे डाउट लग रहा है तो एक बार मैं फ्रेजल वर्ब करा दूंगा तो वहाँ पे क्लियर हो जाएगा, क्योंकि फ्रेजल वर्ब का मीनिंग एक ही नहीं होता, कहीं कहीं पे दो या तीन मीनिंग भी देते हैं। जैसे सेट आउट का मीनिंग कहीं पे अरेंज, ऑर्गेनाइज वे में रखना, अरेंज करना एक टाइप से सही तरीके से, ठीक है। और यहाँ पे होता है कि स्टार्ट करना कोई चीज़ या शुरू करना, कहीं को जाना के लिए भी यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इस टाइप से इनका मीनिंग अलग अलग आप कह सकते हो कि यूज़ होता है आ, हर एक सेंटेंस में। तो यहाँ पे सेट आउट सही है। अच्छा बाकी तीन इसलिए अलग हो गए, बाकी तीन का मीनिंग तो वैसे यहाँ पे आ, नहीं आ रहा सब एग्जैक्ट। तो टेंथ वाले में सेट आउट सही है, सेट असाइड होता है बचा के रखना कोई चीज़, सेटअप होता है स्टैब्लिश करना, सेट ऑन का बताना मुझे, और सेट आउट का मतलब होता है कोई चीज़ स्टार्ट करना है, शुरू करना है या कहीं जाने के लिए भी यूज़ करते हैं। अच्छा एक सेट आउट फोर होता है जिसका मतलब सूटेबल होता है, ठीक है, वो अलग है। We dash any information has yet. अब येट वाला रूल क्या होता है, येट वाला हमारा सेंटेंस नेगेटिव में होता है और प्रेजेंट का परफेक्ट होता है, प्रेजेंट परफेक्ट होना चाहिए वहाँ पे, ठीक है, ये रूल है, प्रेजेंट परफेक्ट होगा साथ में वो नेगेटिव भी होगा, तो यहाँ पे इसलिए यहाँ पे आ गया वी के साथ, तो आपका प्रेजेंट परफेक्ट यानी ये पास्ट का डेफिनेट हो गया, पास्ट का परफेक्ट हो गया, प्रेजेंट कंटिन्यूस हो गया, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इस, इस हिसाब से येट के हिसाब से ये ठीक है, राइट है। अच्छा अगला देखो, did you lend your car to, ठीक है, आ, बात कर रहा है कि किसने जो है तुम्हें कार जो है अपनी कार तुम्हें उधार में दी, किसने कार जो है उधार में दी, ठीक है, किसने तुम्हें आ, कार दी अपनी, ये क्या आप कह सकते हैं, मतलब किसने किसी पर्सन की बात कर रहा है ना, क्योंकि किससे तुमने कार ली उधार में, ठीक है, तो किस आ, कोई पर्सन होगा तो यहाँ व्हाट तो नहीं आएगा, what use नहीं करेंगे। हुज मतलब किसकी, ठीक है, विच तो यहाँ पे हम जब चॉइस की बात करते हैं या फिर जब हम कंपेयर करते हैं, जब हम चुनते हैं किसी चीज़ को तो वहाँ पे यूज़ करते हैं, तो विच तो वैसे भी निर्जीव के लिए यूज़ करते हैं और व्हाट तो वैसे नहीं होगा, तो हुम हमारे पास बता है किसने, ठीक है, whom did you lend your car to.
थर्टीन देखो this house has not been painted देखो ईयर्स है ना ईयर्स तो यहाँ पे ईयर्स तो पीरियड ऑफ टाइम है तो यहाँ पे फोर ईयर्स आएगा। सिंस आता है पॉइंट ऑफ टाइम के लिए। ड्यूरिंग मतलब जो अभी भी चल रहा है तो वहाँ पे नहीं आएगा, ठीक है। फोर या सिंस में से हमें लगाना था तो पीरियड ऑफ टाइम था तो इसलिए हमने यहाँ पे फोर का यूज़ किया हुआ है। अगला देखो Pankaj asks me if I would have some juice ठीक है। आस्क्ड क्या यहाँ पे पहले तो सेट टू मी आएगा और वुड यहाँ पे चेंज होगा, देखो इनडायरेक्ट है ना, डायरेक्ट ये इनडायरेक्ट है तो डायरेक्ट में क्या होगा यहाँ पे विल होगा तभी तो वुड में चेंज होगा। अब विल देखो फर्स्ट वाले में नहीं है, सेकंड में नहीं है, थर्ड में नहीं है, फोर्थ में ही विल था तो इसलिए फोर्थ वाला यहाँ पे राइट हो जाएगा। अच्छा the couple the couple was dash blessed के साथ यूज़ करते हैं तो विद आता है तो तो सही है, ब्लेस्ड विथ, ब्लेसिंग विथ बोलते हैं ना, तो blessed with a baby girl, ठीक है, यहाँ पे ब्लेस्ड के साथ विद यूज़ किया। अगला देखो tell him to leave at once, ये पैसिव वॉइस में बताना है, तो जब हम डायरेक्ट हम कोई चीज़ बोलते हैं तो उसको पैसिव वॉइस में लेट से हम बनाते हैं, तो let him be, let him being तो नहीं आएगा यहाँ पे, let him be told to leave at once, ठीक है, let him be told to leave at once, ठीक है, यहाँ पे लेट से यहाँ पे यूज़ होगा तो यहाँ पे ठीक है। बाकी जब हम एक्टिव पैसिव करेंगे तो वहाँ पे रूल्स को क्लियर कर देंगे ये चीज़ थोड़ा सा। अभी थोड़ा हमें एक बार देखना है कि इसका लेवल क्या है, तो अभी तक तो ठीक थे क्वेश्चन यहाँ पे, ज़्यादा हाई लेवल आप नहीं बोलोगे, मॉडरेट बोलोगे, इजी टू मॉडरेट, ठीक है। अच्छा करेक्ट करके लगाना है तो is this new book here hers, ठीक है, हर्स के आगे देखो क्वेश्चन मार्क तो आया नहीं यहाँ पे, is this new book hers, hers के आगे देखो एपोस्ट्रोफी एस लगा हुआ गलत हो गया, हर्स को इन्होंने इस टाइप से लिखा है गलत हो गया, यहाँ पे ठीक लिखा है, ठीक है, इस टाइप से ये सही है। पंक्चुएटेड सेंटेंस इससे पहले भी आया था एक, और ये दूसरा आ गया। The dash suggestion, देखो बेस्ट तो वैसे भी सुपरलेटिव वाले कैटेगरी में आ गया तो इसलिए द बेस्ट ही आप बोलते हो, ठीक है। गुड बेटर बेस्ट तीन होते हैं ना फॉर्म, पॉजिटिव कंपेरेटिव सुपरलेटिव, तो बेस्ट यहाँ पे सुपरलेटिव है तो इससे पहले द इन्होंने लगा रखा है हिसाब से। अच्छा अगला देखो, he dash to his grandfather every Saturday, अच्छा he dash pays a visit, pay a visit, pays a visit का मतलब होता है कहीं पे आप जाते हो टाइम स्पेंड करने के लिए किसी के साथ, तो वहाँ उसके लिए यूज़ करते हैं पे अ विजिट, ठीक है, तो सही है। To go somewhere to spend with, to spend time with आप बोल सकते हो, ठीक है, तो उसका ये मीनिंग होता है pays a visit, pay a visit, ठीक है, तो सही है यहाँ पे इस हिसाब से। तो ग्रैंड एवरी सैटरडे को अपने ग्रैंड पेरेंट्स के पास जाता है टाइम स्पेंड करने या टाइम विथ कुछ टाइम रहने के लिए। अच्छा देखो, I dash the mess before anyone sees, I dash the mess before anyone see, conditional है ना, कंडीशनल है, बिफोर लग गया कंडीशनल, कंडीशनल है, एनी वन सीज यानी प्रेजेंट का इंडेफिनिट है। अभी प्रेजेंट का इंडेफिनिट एक साइड है, दूसरा साइड क्या होगा, फ्यूचर का इंडेफिनिट होगा, ये कंडीशनल का रूल कहता है, ठीक है। तो यहाँ पे विल क्लीन इस हिसाब से सही था यहाँ पे, ठीक है, फर्स्ट वाला।
ट्वेंटी वन देखो यहाँ पे अरेंज करना है सही टाइप से मीनिंगफुल सेंटेंस ताकि बन जाए। कैसे करोगे? A best way to a best way to repeat it the mistake is not to handle. अच्छा this mistake the mistake not to repeat it is a best way to handle, वैसे ही रहा। अच्छा सेकंड वाला देखो द बेस्ट वे, अब यहाँ पे आप देखोगे बेस्ट लगा है सुपरलेटिव है, इससे पहले ए तो आएगा नहीं, आपका दा आना चाहिए था, तो द बेस्ट आपको देखना है कहाँ पे है। फर्स्ट वाले में तो ए बेस्ट था, वैसे ही गलत हो जाएगा, ठीक है। थर्ड वाले में देखो बेस्ट से पहले दा लगा ही नहीं है तो गलत हो गया थर्ड वाला भी इस हिसाब से। बस आपको इसमें तो best, this is a mistake is the best आप यूज़ करोगे ना, ठीक है। तो वहाँ पे तो आप खाली बेस्ट को भी देखते हो ना, तो उस हिसाब से भी आप लगा देते हैं। द बेस्ट वे यानी जो बहुत अच्छा तरीका है क्या करने का, हैंडल करने का इस गलती को, is not to repeat it, कि इसे दोहराना नहीं चाहिए। यानी आपको मिस जो मिस्टेक को अगर आप हैंडल करना चाहते हो तो सबसे बड़ा तरीका है कि इसे को आप मिस्टेक को आपको दोहराना नहीं है, ठीक है। तो इसलिए इसका मीनिंगफुल सेंटेंस सेकंड वाला यहाँ पे राइट बनता है। अच्छा सेकंड देखो, ये क्वेश्चन वन टू थ्री फोर इसलिए आ गया क्योंकि वन से टू ट्वेंटी तक एक सेक्शन होता है, एक पार्ट होता है, उसके बाद वन से ट्वेंटी आपका सेकंड पार्ट हो गया। ये सेकंड पार्ट चल रहा है हमारा, वन से ट्वेंटी फर्स्ट पार्ट में हमारा लेवल ईजी टू मॉडरेट है, ईजी टू मॉडरेट है, आप थर्टी प्लस स्कोर कर सकते हो आराम से अगर आपने स्टेनो की इंग्लिश करी हुई है, अच्छे से प्रिपरेशन करी हुई है, ठीक है। तो नेक्स्ट ईयर जिसका भी जो भी फॉर्म फिल करेगा, इंपॉर्टेंट चीज़ है कि प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखना। रीजनिंग वाला सेक्शन इसका टाइम टेकन आता है तो वो स्टेनो में भी आता है, तो दोनों का रीजनिंग वाला सही है। इंग्लिश का लेवल इसका थोड़ा ईजी आप कह सकते हो, बराबर कह सकते हो आपका स्टेनो का जो लेवल रहता है, ठीक है। बस उसमें क्लोज कॉम्प्रहेंसिव की वजह से उसका लेवल थोड़ा आप कह सकते हो स्टेनो का हाई रहता है, इसका थोड़ा कम हो जाएगा। इसमें क्लोज कॉम्प्रहेंसिव, क्लोज नहीं आता, कॉम्प्रहेंसिव आता है, जो भी कि आप पढ़ोगे तो फाइव क्वेश्चन आपके हो जाएंगे। अच्छा यहाँ पे आया था आपका सिनोनिम, मिर्थ का मतलब यहाँ पे क्या आता है, मिर्थ का मतलब, ठीक है, मिर्थ का मतलब क्या होता है, खुशी होता है। बाकी तीन का मीनिंग देखो कहीं ना कहीं आपका दुख से है, वर्ब होता दुखी, वर्क होता काम करना, तो वैसे ही अलग हो गया, पेन होता दुखी, तो सेकंड वाला तो अलग हो गया। फर्स्ट और थर्ड इसके हो जाएंगे एंटोनिम और फोर्थ वाला इसका हो जाएगा सिनोनिम। थ्री देखो, जेर का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है किसी का उपहास उड़ाना, मजाक उड़ाना किसी का, ठीक है, या उल्टा सीधा बोलना किसी को, तो वो चीज़ होता है। तो मॉक मजाक उड़ाना वही सिनोनिम है, ये इसका सिनोनिम है मॉक। टॉन्ट करना ये भी इसका सिनोनिम है। जस्ट का मतलब भी वही होता है, ठीक है, जस्ट होता है बहुत ज़्यादा प्रश्न। अब यहाँ पे किसी का मजाक उड़ाना, आप किसी को सुना रहे हो बुरा बुरा, यहाँ पे आप उल्टा उसका उसकी प्रशंसा कर रहे हो, उसके बारे में अच्छा बोल रहे हो, ठीक है, तो बिल्कुल आपके अपोजिट हो जाएगा, एंटोनिम हो जाएगा। प्रेज कॉन्सीट का मतलब घमंडी होता है, ठीक है, घमंडी होता है, तो सिनोनिम बताना, तो पॉम्प मतलब भी घमंडी होता है, एकदम जो प्राउड खुद पे, खुद के ऊपर ज़्यादा प्राउड करता है, तो उससे यूज़ करते हैं कॉन्सीट। ह्यूमैनिटी होता है मानवता, दयालु, ये इसका एंटोनिम है। टिमिडिटी होता है डरपोक, शाई नेचर वाला। एनजाइटी होता है चिंतित, ठीक है।
फाइव वाला देखो इनकरेक्ट बताना है, तो स्विमिंग तो सही लिखा हुआ है यहाँ पे, हिडन सही लिखा है, रॉबिंग सही लिखा है, राइटिंग में एक टी आता है, यहाँ पे डबल टी लिखा है, इसलिए गलत हो गया incorrect. Your answer must be precise and without any dash details. तुम्हारा जो आंसर है कैसा होना चाहिए, एकदम सटीक होना चाहिए, ठीक है, विदाउट एनी डिटेल्स, यानी ज़्यादा उसमें सुपरफ्लुअस नहीं लिखना चाहिए। सुपरफ्लुअस मतलब जितना आपको प्रिसाइज का मतलब क्या होता है, प्रिसाइज का मतलब अगर आपको कोई चीज़ बोला है कि आपको टेन वर्ड लिखने हैं उसमें, तो आपको टेन वर्ड ही लिखने हैं, आपको उसको ट्वेंटी वर्ड नहीं करना है, कुछ एक्स्ट्रा वहाँ पे ऐड नहीं करना उसे, ठीक है, अच्छा करने के लिए। तो वहाँ पे सुपरफ्लुअस डिटेल नहीं देना है, कुछ अनावश्यक डिटेल नहीं देना है, मतलब जितनी मांगी है उतनी आपको डिटेल लेना है, तो सही है यहाँ पे। सुपरस्टिशियस अंधविश्वासी होता है, सुपर नेचुरल, सुपर नेचुरल क्या होता है, अप्राकृतिक जो होता है, ठीक है। और सुपरसीलियस का मतलब क्या होता है, सुपरसीलियस एक मीनिंग है जिसका मतलब होता है कि जो खुद को एकदम सुपीरियर समझता है, तो उसके लिए यूज़ करते हैं। सेवेंथ वाला थोड़ा यहाँ पे मेरा माइक जो है, आ, जो जिससे मैं रिकॉर्ड करता था वो अभी ख़राब है, तो उस वजह से मैं अभी ईयरफोन से ही इसे रिकॉर्ड कर रहा हूँ या वहाँ पे वीडियो बना रहा हूँ, तो वॉइस में थोड़ा प्रॉब्लम होती है, तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ, ठीक है। बैकग्राउंड में थोड़ा अगर वॉइस में कुछ प्रॉब्लम आती है तो ठीक है, थोड़ा एडजस्ट कर लेना अभी कुछ दिन जब तक आपका न्यू वाला आता है। अच्छा, ब्रिक्स का मतलब क्या होता है, ब्रिक्स का मतलब होता है बहुत तेज़ी से, ठीक है, और आइडल मतलब आलसी, लेजी, जो एक्टिव होता है, तेज़ होता है, ठीक है, फुर्तीला होता है, उसे ही कहते हैं ब्रिक्स। और आइडल होता है जो लेजी होता है, आलसी होता है, यानी इसके सिनोनिम देखो, ब्रिक्स का सिनोनिम लाइवली हो जाएगा, ब्रिक्स का सिनोनिम एजल हो जाएगा, क्विक हो, ये तीनों इसके सिनोनिम है, और आइडल इसका एंटोनिम हो जाएगा, ये चीज़ आप कह सकते हो। मेक अ क्लीन स्वीप, एकदम बहुत बड़े अंतर से किसी को हराना, ठीक है, बहुत बड़े मार्जिन जहाँ पे होती है ना जीतना, बड़े मार्जिन से जीतना, तो यहाँ पे ठीक है, मेक अ क्लीन स्वीप। करेक्ट बताना सही है। डेस्परेट का बिल्कुल यहाँ पे डेस्परेट में आर ए टी ई होता है, और ये जो कि यहाँ पे सही लिखा है सेकंड वाला आपका मीनिंग, ठीक है। डेस्परेट का मतलब जो एकदम दुखी होता है, एकदम बेचैन, ठीक है, उसे कहते हैं। All rules and regulations are being strictly dash by the authorities. आप रूल और रेगुलेशन को आप क्या करोगे, इम्प्लीमेंट किए करोगे, इम्प्लीमेंट मतलब लागू करोगे, और रूल सभी रूल्स और रेगुलेशंस है एंड बी स्ट्रिक्टली उन्हें लागू किया जाना चाहिए, किसके द्वारा, अथॉरिटी के द्वारा। इनॉग्रेट उद्घाटन करना, असेंबल कहीं पे इकट्ठा करना एक टाइप से, अपॉइंट करना, रूल्स और रेगुलेशन को असेंबल नहीं करोगे, इनॉग्रेट नहीं करोगे, अपॉइंट नहीं क्या करोगे, इंप्लीमेंट करोगे। अगला देखो eleven, P Q R S है, सही टाइप से इसे लगा, sorry A B C D है, सही टाइप से इसे लगाना है। क्या यहाँ पे फर्स्ट देखो, ऑल हर लाइफ, हमें नहीं पता किसकी लाइफ की बात करा, तो हर आ रहा है, इसका मतलब इससे पहले कोई सी की बात करेगा। माई ग्रैंडफादर बिल्कुल सही है, बी वाला पहला आएगा क्योंकि माई ग्रैंडफादर, अच्छा थर्ड बी क्यों आएगा, थर्ड वाले में देखो even then C, C use क्या है हमें नहीं पता किसकी बात कर रहा है, तो इसका मतलब माई ग्रैंडफादर पहले आएगा। फोर्थ वाले not surprising सी, यहाँ पे भी सी आ रहा है, जब तक आपका सी आएगा ना, ये बी वाले में उसने बोल रखा माई ग्रैंडफादर, मतलब इसकी वो बात करा, बाकी सभी सेंटेंस, तो बी आपका पहले यहाँ पे आना चाहिए। अब बी के बाद सी आएगा या फिर ए आएगा, इसमें थोड़ा कन्फ्यूजन, तो ये दोनों तुम कर जाएंगे आपके।
अब बी के बाद सी आएगा या ए आएगा? अब बी के बाद देखो सी या ए, ए क्यों आएगा? बी वाले को देखें तो my grandmother had a paranoid distrust of dentist, ठीक है। उसके बाद देखो A, all her have no dentist. अब डेंटिस्ट यहाँ पे यूज़ किया है, इसके तुरंत बाद वो किसकी बात करेगा? डेंटिस्ट की बात करेगा, तो इसलिए बी के बाद आपका ए आया हुआ है, तो यहाँ पे बी ए डी सी यानी ऑप्शन नंबर बी इसका इस हिसाब से आपका राइट था। फॉर गुड का मतलब क्या था? हमेशा के लिए परमानेंटली कहीं को छोड़ के जाना या कोई चीज़ है कहीं से आप जा रहे हो परमानेंटली, तो फॉर गुड हमेशा के लिए या फिर for ever. Still waters run deep, जो शांत जल होता है वो गहरा, गहरा जल जो है वो शांत होता है, ठीक है। ये चीज़ आप कैसे कहते हैं, मतलब people who are quiet are usually wise, जो कम बोलने वाले होते हैं वो क्या होते हैं, वाइजली क्या होते हैं, वाइज होते हैं, जो बहुत ज़्यादा ईमानदार, शांत हो, जो ज़्यादा शांत होते हैं लोग वो ईमानदार होते हैं, तो इस टाइप से आप बोल सकते हो, ये इसका मीनिंग है ईडियम का। अच्छा, यहाँ पे इनकरेक्ट बताना है क्या है यहाँ पे, अलूजन, ठीक है, संकेत देना भी होता है, इलूजन एक होता है जिसका मतलब भ्रम होता है, अलूजन ये संकेत के लिए यूज़ करते हैं, एक बार चेक कर लेना, ठीक है। अमेच्योर यहाँ पे गलत है स्पेलिंग, ए एम ई होता है शायद यहाँ पे, ठीक है, तो ये गलत है। एडजोन का मतलब होता है यात्रा करना, एक शॉर्ट जर्नी। एफिलिएट होता है सुविधा या जुड़ा हुआ किसी चीज़ से, ठीक है, तो एफिलिएट वो मीनिंग देता है। फिफ्टीन देखो, can we dash the meeting by a week, हम मीटिंग को क्या कर सकते हैं, पोस्टपोन कर सकते हैं ना एक वीक के लिए। वो पूछ रहा है कि क्या हम मीटिंग को एक वीक के लिए पोस्टपोन कर सकते हैं, यही तो बोलोगे आप। मीटिंग को वेव थोड़ी करोगे, सस्पेंड तो मीटिंग को थोड़ी करोगे आप, कैंसिल नहीं कर सकते हो क्योंकि वन वीक के लिए आप उसे पोस्टपोन ही कर सकते हो, ये इसका मीनिंग है। आ, ये आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंसिव है जो कि मुझे लगता है इतना बड़ा नहीं है। देखो यहाँ पे इतना है रीडिंग कॉम्प्रिहेंसिव, आपको पढ़ना है तो आप पढ़ो। यहाँ पे वीडियो को पॉज करके ये आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंसिव, यहाँ पे आप वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हो क्या वो कह रहा है, एक कहानी आप कह सकते हो नेपाल की या वो सब की। तो ये इसके ऑप्शन है पाँच, पाँच यहाँ पे क्वेश्चन है इसके ऊपर है, ठीक है। तो ये आप पढ़ना चाहते हो तो पढ़ें। ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मैं सेंड कर दूंगा, ये वाली पीडीएफ। बाकी ये हिंदी है, हिंदी अगर सॉल्व करेंगे बाद में। और इसके बाद हमारा रीजनिंग को हम पहले कर लेते हैं क्योंकि वो बहुत ज़्यादा टाइम टेकन था। तो जिसके भी पास आंसर की है वो अपन, अपनी हिंदी वाले आंसर की सेंड कर देना। तो हिंदी में एक बार रीजनिंग को करा दूंगा, उसके बाद मैं इंग्लिश को करा दूंगा, ठीक है। तो बाकी कोई भी नया हो टेलीग्राम आप ज्वाइन कर सकते हो। अगर आप नेक्स्ट ईयर का फॉर्म फिल करोगे PERSONAL ASSISTANT का या फिर जूनियर स्टेनोग्राफर का, DSSSB का, तो काफ़ी चीज़ें मैं कराने वाला हूँ इससे रिलेटेड आपको। और जैसी फॉर्म आता है वैसे ही हम स्टार्ट कर लेंगे यहाँ पे। बाकी इस टाइम अभी मैं रीजनिंग और इंग्लिश को कंटिन्यू करूँगा और जीके सेक्शन भी हम करेंगे। बाकी ये तीन टॉपिक हो जाएंगे और जैसे आपके फॉर्म निकलते हैं DSSSB STENO के, उसके बाद हम हिंदी और मैथ्स को भी धीरे धीरे कम लेंगे। तो बाकी हम डिस्कस करते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपका इसके रीजनिंग वाले सेक्शन पे, अगर मुझे आंसर की हिंदी वाली मिल जाती है तो, ठीक है। बाकी कोई भी नया हो आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे आप ऐड हो सकते हो। बाकी धन्यवाद, take care, all the best, bye bye.